जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक की रैंक के बारे में, उनकी पेंशन के बारे में, जेसीओस की, एससीओस की और ओआरस की पेंशन के बारे में। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊंगा जेसीओस की और एससीओस की पेंशन के बारे में, जिनका रैंक नायब सूबेदार से लेके ऑनरी कैप्टन तक का है। जैसा आपको पता है जेसीओस को, एससीओस को नुकसान हो रहा है पेंशन में, आपकी पेंशन बढ़ी नहीं रही है, आपकी पेंशन माइनस में जा रही है। अब दोस्तों इस नुकसान के दो कारण हैं, पहला है एवरेज और दूसरा है मिनिमम पेंशन, यानी जो आगे आने वाले पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन मिनिमम जा रही है, जिसका नुकसान पुराने पेंशनर्स को हो रहा है। तो दोस्तों अब जो आगे आने वाले पेंशनर्स हैं, कैसे उनकी पेंशन ठीक की जाए, कैसे उनकी पेंशन मैक्सिमम की जाए, जिसका फायदा फिर पुराने पेंशनर्स को मिल पाए, तो इसी पे मैं आपको कुछ जानकारियां दूंगा। फिर एक और मैं आपको जानकारी दूंगा 8th CPC पर OROP की विसंगति को सुधारने के लिए, जेसीओस की, एससीओस की पेंशन बढ़ाने के लिए आठवां वेतन आयोग आना बहुत जरूरी है, बहुत बहुत जरूरी है, ताकि कुछ विसंगतियां कम की जा सके और जेसीओस की, एससीओस की पेंशन बढ़ाई जा सके। जैसा आपको पता है आठवें वेतन आयोग में हर एक की पेंशन बढ़ेगी, हर एक को फायदा पहुंचेगा, तो दोस्तों वही फायदा आपको भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी पे मैं आपको कुछ जानकारियां दूंगा। फिर एक और मैं आपको जानकारी दूंगा, जेसीओस की पेंशन कहीं ना कहीं खत्म की जा रही है, एससीओस की पेंशन कहीं ना कहीं खत्म की जा रही है, उनकी पेंशन ओआरस के समान लाई जा रही है, क्योंकि एक तरफ सिपाही से लेके ऑनरी नायब सूबेदार की रैंक को फायदा हो रहा है, उनकी पेंशन 2500, 2000, 1600 रुपए बढ़ रही है, और एक तरफ जेसीओस की, एससीओस की पेंशन माइनस में जा रही है, कम हो रही है। तो दोस्तों ओआरस की पेंशन अगर ऐसे ही बढ़ती रही तो एक समान वो जेसीओस के समान पहुंच जाएगी, उनकी पेंशन के समान, क्योंकि जेसीओस की पेंशन बढ़ नहीं रही है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसी पे मैं आपको कुछ जानकारियां दूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो काफी महत्वपूर्ण है आपके लिए, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारी अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि जो मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिलते रहें और आप ऑथेंटिक जानकारियां पाते रहें। सबसे पहली जानकारी OROP 1, OROP 2, OROP 3 में एवरेज की पॉलिसी इस्तेमाल करना सही नहीं है। जी हां दोस्तों, जब तक एवरेज यूज होगा आपकी पेंशन मैक्सिमम नहीं होगी। फायदा उनको ही मिलेगा पुराने पेंशनर्स को, जिन पेंशनर्स की आगे पेंशन बढ़ रही है।
अगर आगे आने वाले पेंशनर्स की पेंशन बढ़ रही है तो वही फायदा पुराने पेंशनर्स को मिलेगा। जो आगे आने वाले पेंशनर्स है, अगर उनकी पेंशन नहीं बढ़ रही है, ज्यादा हाई नहीं है, तो उसका एवरेज भी कम ही बनेगा और उसका नुकसान पुराने पेंशनर्स को होगा और फिर पुराने पेंशनर्स की पेंशन नहीं बढ़ पाएगी। तो यही है एवरेज की गलती यहां, यही है एवरेज की प्रॉब्लम। अब दोस्तों इसमें काफी नुकसान है रैंकों को। जैसा आपको पता है एवरेज में रैंकों को नुकसान ही हो रहा है शुरू से लेके आखिरी तक। दोस्तों एक मैं रैंक ले रहा हूं यहां पे सूबेदार 28 साल और सूबेदार 30 साल। पहले मैं आपको कुछ कैलकुलेशन समझा देता हूं, फिर मैं आपको कुछ और जानकारियां दूंगा आगे। दोस्तों सूबेदार की 28 साल में कैसे पेंशन सेट करी OROP 2 में, OROP 1 में कितनी थी और OROP 3 में कितनी हुई। दोस्तों सूबेदार की 28 साल में मिनिमम पेंशन करी पच्चीस सात सौ, यानी 2018 में जो सूबेदार आए थे उनकी मिनिमम पेंशन थी पच्चीस सात सौ और मैक्सिमम पेंशन थी तैतीस सात सौ। इसका एवरेज निकाला गया तो पेंशन बनी उनतीस सात सौ। ये पेंशन थी OROP 2 में एक सूबेदार की 28 साल में। जो 30 जून 2014 तक आए उनकी पेंशन थी इकतीस पांच सौ उनतीस OROP 1 की। OROP 3 की पेंशन जो सेट करी अभी वो करी तीस हजार एक सौ पिचहत्तर, यानी पहले ज्यादा पेंशन थी, उसके बाद पेंशन रिवाइज हुई, वो पेंशन कम हो गई, फिर तीसरी बार पेंशन रिवाइज हुई, वो भी कहीं ना कहीं कम हुई। ये तो है नुकसान पेंशन में एवरेज के कारण। अब दोस्तों सूबेदार 30 साल का देखिए OROP 2 में, यानी 2018 में जो सूबेदार आए 30 साल के, उनकी मिनिमम पेंशन थी छब्बीस चार सौ और मैक्सिमम पेंशन थी पैंतीस छह सौ। दोनों का टोटल करेंगे, आधा करेंगे तो दोस्तों पेंशन बनी OROP 2 में एक सूबेदार की 30 साल में इकतीस हजार, OROP 3 में हो गई है इकतीस पांच सौ, और जो OROP 1 ले रहे थे 30 जून 2014 तक जो आए थे वो ले रहे थे बत्तीस छह सौ चौदह, यानी पहले पेंशन ज्यादा थी, उसके बाद पेंशन कम हो गई, उसके बाद सिर्फ पांच सौ रुपए पेंशन बढ़ी, सिर्फ पांच सौ रुपए। यह है नुकसान एवरेज का। दोस्तों ये सब हुआ जो आगे आने वाले पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन कम होना, उसकी वजह से हुआ। जो आगे आने वाले पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन ही ज्यादा नहीं है, जिसका नुकसान पुराने पेंशनर्स को उठाना पड़ रहा है। अब दोस्तों कैसे इनकी पेंशन ठीक की जाए, कैसे सूबेदार की, नायब सूबेदार की, सूबेदार मेजर की, ऑनरी लेफ्टिनेंट की, ऑनरी कैप्टन की पेंशन ठीक की जाए। दोस्तों ठीक करने का एक ही तरीका है, या तो मिनिमम मैक्सिमम पेंशन बढ़ाई जाए, ये वाली पेंशन बढ़ाई जाए। अगर ये वाली पेंशन बढ़ती है और ये वाली पेंशन बढ़ती है तो इसका एवरेज फिर बढ़ेगा और उसका फायदा पुराने पेंशनर्स को मिल जाएगा। कैसे बढ़ेगा, एक एग्जांपल समझ लेते हैं। बढ़ेगी कैसे पेंशन, ये देखिए, मैं बात कर रहा हूं सूबेदार 28 साल, मिनिमम पेंशन यहां पे लेनी पड़ेगी इकतीस एक सौ, यानी पच्चीस सात सौ से ज्यादा। ये मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरीके से आगे आने वाले पेंशनर्स की पेंशन बढ़ाई जाए, किस तरीके से उनकी पेंशन बढ़ाई जाए जिसका फायदा पुराने पेंशनर्स को मिल जाए। तो मैंने आपको बताया कि मिनिमम पेंशन यहां पे बढ़ानी पड़ेगी और उसी के साथ साथ मैक्सिमम पेंशन भी बढ़ानी पड़ेगी। मिनिमम मैक्सिमम पेंशन बढ़ानी पड़ेगी, तब दोस्तों ये पेंशन निकल के आएगी सूबेदार 28 साल में तैंतीस हजार, आप यहां पे देख रहे हैं। तब दोस्तों ये फायदा देखने को मिलेगा। जो पुराने सूबेदार हैं उनको भी फायदा मिल जाएगा, या फिर जिन्होंने OROP 2 ली उनको भी फायदा मिल जाएगा। तो दोस्तों मिनिमम और मैक्सिमम पेंशन बढ़ानी पड़ेगी जो आगे आने वाले रिटायरी हैं उनकी, जो उनकी पेंशन है, जो वो लास्ट पे का 50% पेंशन ले रहे हैं, वो बढ़ानी पड़ेगी, तभी पुराने पेंशनर्स को फायदा मिलेगा। आपने यहां पे देख लिया, यहां पे तैंतीस हजार पेंशन हो गई। जैसे ही मैंने मिनिमम और मैक्सिमम बढ़ाया तो उसका एवरेज भी फिर बढ़ गया। ऐसी दोस्तों अगर हम सूबेदार 30 साल में बात करें, मैंने यहां पे मिनिमम पेंशन बढ़ाई है, पहले थी दोस्तों जो सीजीडीए ने ली थी, pcda ने ली थी छब्बीस चार सौ, मैंने ये मिनिमम पेंशन यहां पे कर दी बत्तीस दो सौ। पहले थी मैक्सिमम पेंशन पैंतीस छह सौ, इसे भी मैंने बढ़ा दिया, यहां पे मैंने छत्तीस आठ सौ कर दिया। दोनों का टोटल करेंगे और एवरेज पेंशन निकालेंगे तो आएगा चौंतीस पांच सौ। तो आप यहां पे खुद ही देख रहे हैं, आप खुद ही देख रहे हैं कि अगर मिनिमम मैक्सिमम बढ़ाया जाता है तो एवरेज पेंशन भी बढ़ पाएगी। तो जो आगे आने वाले पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन बढ़ाई जाए, उनको मैक्सिमम फायदा दिया जाए ताकि उसका फायदा पुराने पेंशनर्स को मिल पाए। तो दोस्तों आपने यहां पे देख लिया कि मिनिमम मैक्सिमम अगर हम बढ़ाते हैं तो उसका एवरेज भी फिर ज्यादा बनता है। तो यही काम करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। अब दोस्तों दूसरी जानकारी देखिए, फायदा मिलेगा किन रैंकों को। जी हां दोस्तों, आगे आने वाले टाइम में किन रैंकों की पेंशन बढ़ेगी, सिपाही की, नायक की, हवलदार की, ऑनरी नायब सूबेदार की, इनकी बढ़ेगी पेंशन। जी हां दोस्तों, क्योंकि जो ये आगे आने वाले रिटायरी हैं इनकी मिनिमम मैक्सिमम पेंशन ज्यादा है। हालांकि अभी OROP 3 में कुछ क्वालिफाइंग सर्विस में इन रैंकों की पेंशन कम हो गई, ज्यादा नहीं बढ़ पाई, किसी को 200 का फायदा, किसी को 300 का फायदा, ज्यादा उनकी नहीं बढ़ पाई। हालांकि आगे आने वाले टाइम में कुछ रैंकों के साथ ऐसा हो सकता है, लेकिन ज्यादातर रैंक की पेंशन बढ़ेगी। मैं बात कर रहा हूं सिपाही से लेके ऑनरी नायब सूबेदार तक की रैंक को, सिपाही, नायक, हवलदार और ऑनरी सूबेदार। लेकिन जो जेसीओज रैंक है, एससीओज रैंक है, उनको नुकसान हो सकता है, उनको नुकसान हो सकता है आगे अगर पेंशन ठीक नहीं करी गई। अब दोस्तों अगली जानकारी, जेसीओज एससीओज की पेंशन समान करी जा रही है ओआरस के। जी हां दोस्तों, जेसीओज की पेंशन, एससीओज की पेंशन डिग्रेड करी जा रही है, उनकी पेंशन नहीं बढ़ाई जा रही है। और दोस्तों इनकी पेंशन समान करी जा रही है ओआरस के। जेसीओज का रैंक ही खत्म किया जा रहा है, एससीओज का रैंक ही खत्म किया जा रहा है, उनकी पेंशन ही खत्म की जा रही है। टेबल रिवाइज तो हो रही है लेकिन फायदा नहीं पहुंच रहा। ओआरस की पेंशन बढ़ रही है पंद्रह सौ रुपए, सोलह सौ रुपए, दो हजार रुपए और पच्चीस सौ रुपए, इतने तक पेंशन बढ़ रही है। अगर आप उसका रेशो देखें, परसेंटेज देखें, इतनी पेंशन इनकी बढ़ रही है, पंद्रह सौ, सोलह सौ, दो हजार, दो हजार से ऊपर। लेकिन जेसीओज और एससीओज की पेंशन नहीं बढ़ रही है। इनको फायदा हो रहा है दो सौ रुपए का, पांच सौ रुपए का, छह सौ रुपए का, तीन सौ पचहत्तर रुपए का, इतना ही फायदा हो रहा है। परसेंटेज के हिसाब से अगर हम देखें तो दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट, पांच परसेंट, इतना ही इनको फायदा हो रहा है। तो दोस्तों ये यहां पे नुकसान है। तो पेंशन यहां पे समानीकरण नहीं है, परसेंटेज का जो रेशो है वो भी डिफरेंस है अगर हम सिपाही से लेके ऑनरी कैप्टन तक की बात करें। दोस्तों ये यहां पे नुकसान है। अगली जानकारी, जेसीओस की एससीओस की पेंशन खत्म की जा रही है ना बढ़ाकर। जी हां दोस्तों, जब पेंशन बढ़ेगी नहीं, माइनस में जाएगी, तो एक तरफ दोस्तों पेंशन खत्म ही होगी, एक तरफ दूसरे रैंकों की पेंशन बढ़ रही है और एक तरफ दूसरे रैंकों की पेंशन नहीं बढ़ रही है। जिनकी नहीं बढ़ रही तो उनका मतलब है कि पेंशन खत्म होना, यह सोचना पड़ेगा भारत सरकार को। अगली जानकारी, मिलिट्री सर्विस पे भी सिर्फ ओआरस की बढ़ाने को लेकर कहा था पहले। जी हां दोस्तों, जो मिलिट्री सर्विस पे बढ़ाने का मामला था, पहले आर्मी हेडक्वार्टर की तरफ से कहा गया कि सिर्फ ओआरस की msp बढ़ा देते हैं, जेसीओस को रहने देते हैं। दोस्तों ये भी दुखी करने वाली बात थी जेसीओस के लिए। क्या जेसीओस रैंक जॉब नहीं करते? उन्होंने देश की सेवा नहीं करी? ये सब प्रॉब्लम है। यानी रैंकों के बीच भेदभाव उत्पन्न करना, यही दोस्तों भारत सरकार कर रही है। कुछ रैंकों की पेंशन बढ़ा रही है, कुछ रैंकों की पेंशन नहीं बढ़ा रही।
msp बढ़ाने की भी मांग सिर्फ ओआरस के लिए रखी गई, पहले जेसीओस के लिए नहीं रखी गई। दोस्तों ये हम नहीं कह रहे हैं, अपनी तरफ से नहीं कह रहे हैं, ये एक्चुअल चीज मैं आपको बता रहा हूं जो गवर्नमेंट कर रही है। पेंशन आप बढ़ा रहे हो सिपाही से लेके ऑनरी नायब सूबेदार तक की, तो फिर जेसीओस की क्यों नहीं बढ़ा रहे हो, एससीओस की क्यों नहीं बढ़ा रहे हो, उनको 2000 से ऊपर तक का फायदा क्यों नहीं दे रहे हो? जो आगे आने वाले रिटायरी हैं उनकी पेंशन आप ठीक क्यों नहीं कर रहे हो, उनकी पेंशन मैक्सिमम क्यों नहीं कर रहे हो? ये सब प्रॉब्लम्स हैं। दोस्तों डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव खुद ही भारत सरकार यहां पे उत्पन्न कर रही है रैंकों के बीच। इसमें कोई जवान की गलती नहीं है, जेसीओस की गलती नहीं है, एससीओस की कोई गलती नहीं है, ना ही किसी और की गलती है। खुद ही भेदभाव यहां पे उत्पन्न हो रहा है पेंशन के कारण। तो दोस्तों मिलिट्री सर्विस पे की जो मांग थी वो बढ़ाने को लेकर थी कि मिलिट्री सर्विस पे रैंकों की बढ़ाई जाए, लेकिन आर्मी हेडक्वार्टर कहता है कि सिर्फ ओआरस की बढ़ाई जाए, जेसीओस को आप रहने दीजिए। ऐसा क्यों? यहीं पे दोस्तों ये भेदभाव उत्पन्न हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। फिर दोस्तों अगली जानकारी, 8th CPC आना बहुत जरूरी ताकि थोड़ी बहुत पेंशन सुधारी जा सके। जैसा आपको पता है जब भी कोई नया पे कमीशन आता है तो उसमें हर एक की पेंशन बढ़ती है, हर एक को फायदा पहुंचता है। तो दोस्तों जैसा आपको पता है कि जो आगे आने वाले रिटायरी हैं जेसीओस एससीओस, उनकी पेंशन ज्यादा नहीं बढ़ रही, उनकी पेंशन मिनिमम जा रही है, जैसे मैंने आपको यहां पे दिखाया। तो दोस्तों जब आठवां वेतन आयोग घोषित हो जाएगा तो दोस्तों इनकी पेंशन भी फिर बढ़ जाएगी जो आगे आने वाले रिटायरी हैं। जब इनकी पेंशन अच्छी खासी बढ़ जाएगी तो दोस्तों उसका एवरेज भी फिर अच्छा ही निकलेगा जब आगे OROP रिवाइज होगी। तो आगे OROP 4 आने से पहले पहले आठवां वेतन आयोग गठित हो जाए ताकि आपकी पेंशन नए फॉर्मूले के अनुसार अच्छी खासी बढ़ जाए और उसे फिर फिक्स किया जाए एवरेज में OROP 4 में, ताकि जेसीओस की एससीओस की पेंशन बढ़ पाए। क्योंकि दोस्तों 8 CPC में हर एक की पेंशन बढ़ेगी, हर एक की, चाहे वो 9000 ले रहा हो, चाहे फिर वो 18000 ले रहा हो, या फिर वो 26000 ले रहा हो, सबकी पेंशन बढ़ेगी। तो दोस्तों जब पेंशन बढ़ेगी तो फिर कहीं ना कहीं जो आगे आने वाले जेसीओज हैं, एससीओज हैं, उनकी पेंशन भी बढ़ेगी, और जब उनकी बढ़ेगी तो उनकी एवरेज पेंशन, बढ़ी हुई पेंशन पुराने पेंशनर्स को पास कर दी जाएगी। तो इसलिए आठवां वेतन आयोग आना बहुत बहुत जरूरी है। इसलिए हम लगातार डिमांड उठाते रहते हैं कि भारत सरकार आठवां वेतन आयोग जरूर गठित करे ताकि OROP की जो विसंगतियां हैं वो कुछ हद तक कम की जा सके, ताकि आगे आने वाले पेंशनर्स की पेंशन बढ़ जाए और उसका फायदा पुराने पेंशनर्स को मिल जाए।
जो लास्ट पे ड्रॉन का 50 परसेंट पेंशन लेके आएंगे आगे, उनकी बढ़ जाए पेंशन आठवां वेतन आयोग घोषित होने के बाद, और उसका फायदा पुराने पेंशनर्स को मिल जाए, यही मेरी डिमांड है। तो दोस्तों यही कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई हैं। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। कुछ और पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों मैं वीडियो यहीं एंड करता हूँ। Thank you so much.